Welcome to the Prayagraj institute. आज हम लोग बात करेंगे प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत के बारे में, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं Plate Tectonics Theory. जैसा कि पिछले लेक्चर में हम लोगों ने बात किया था कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के बारे में, और Plate Tectonics Theory को कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के क्रम में एक विकास के क्रम में देखा जाता है। इसका मतलब ये कि जो जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी थी जिसको वेगनर एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे, उसके कॉजेज कि आखिर जो कॉन्टिनेंटल जो शिफ्टिंग होती है वो क्यों शिफ्टिंग होती है, तो उसको एक्सप्लेन करने के लिए आती है Plate Tectonics Theory. ठीक है, तो जानेंगे कि आखिर ये Plate Tectonics Theory है क्या और कैसे इसने जो है अल्फ्रेड वेगनर का जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट का प्रिंसिपल था उसको एक्सप्लेन किया। तो सबसे पहले तो हम लोग ये जानेंगे कि आखिर इस प्रिंसिपल को लाने वाले जो साइंटिस्ट थे वो कौन थे, और साइंटिस्ट में स्पेशली जो जियोलॉजिस्ट थे उनकी हम बात करेंगे। तो जो भी भूगोलवेत्ता थे उनको हम पहले जानेंगे कि वो कौन थे। ठीक है, तो इसमें जो पहले नाम आता है, ठीक, सबसे पहले नाम आता है हैरी हेस का। तो हैरी हेस का नाम जरूर याद रखिए, जिन्होंने इस सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। तो 1962 में हैरी हेस ने जो है कॉन्टिनेंटल प्लेट टेक्टोनिक जो थ्योरी है, जो प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत है, उसका प्रतिपादन किया था। लेकिन लेकिन इसका जो साइंटिफिक जो इसके जो पहलू थे, ठीक है, जो वैज्ञानिक व्याख्या थी, उसको एक्सप्लेन करने का जो श्रेय जाता है मॉर्गन का जाता है, और मॉर्गन के साथ में जो अन्य नाम है मैकेंजी, पार्कर और होम्स। ठीक है, तो इस सिद्धांत के प्रमुख जो है वो विचारक थे। ठीक है, इस विचार मतलब कि जो जो प्लेट टेक्टोनिक प्रिंसिपल है उसको एक्सप्लेन करने में इन सारे साइंटिस्टों का नाम याद रखिएगा। ठीक है, मैकेंजी, पार्कर, होम्स। ठीक, और अगर आपसे पूछा जाए कि इस सिद्धांत को प्रतिपादित किसने किया था, ये विचार आया किसके जहन में था, तो वो थे हैरी हेस, जिन्होंने 1962 में इसको प्रोपाउंड किया था, प्रतिपादित किया था। ठीक है, हैरी हेस का जो स्पेशल नाम आता है सी फ्लोर स्प्रेडिंग के प्रिंसिपल प्रिंसिपल पे आता है। ठीक है, तो जो सी फ्लोर स्प्रेडिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो दिया था हैरी हेस ने, और सी फ्लोर स्प्रेडिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो बेस बनता है प्लेट टेक्टोनिक के एक्सप्लेनेशन को। ठीक है, तो जो प्लेट टेक्टोनिक जो प्रिंसिपल है उसका जो बेस बनता है वो हैरी हेस की जो थ्योरी है सी फ्लोर स्प्रेडिंग वो बनती है। तो इसी वजह से प्लेट टेक्टोनिक प्रिंसिपल का जो प्रतिपादक के रूप में हैरी हेस का नाम आता है, साथ में जो है मॉर्गन होंगे, मैकेंजी, पार्कर और होम्स का नाम आता है। ठीक है, तो जैसा मैंने बताया कि जो प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत है वेगनर के महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत का क्या है, एक विकास है। विकास का मतलब क्या है कि जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट वेगनर ने दिया था उसको जब वो एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे कि आखिर कॉन्टिनेंट जो है कैसे ड्रिफ्ट करते हैं, आखिर वो फोर्सेस कौन से होते हैं, उसको एक्सप्लेन किया किस थ्योरी ने, प्लेट टेक्टोनिक प्रिंसिपल ने। ठीक है, तो जो प्लेट टेक्टोनिक प्रिंसिपल है या प्लेट टेक्टोनिक जो थ्योरी है वह एक्सप्लेन करती है किसकी, वेगनर के महाद्वीपीय विस्थापन को। अब हम बात करेंगे कि आखिर इस थ्योरी में बातें निकलकर आई क्या। ठीक है, तो देखिए इस सिद्धांत के अनुसार, इस प्रिंसिपल के अनुसार, मतलब कि प्लेट टेक्टोनिक प्रिंसिपल के अनुसार, ठीक है, पृथ्वी की भू जो प्रॉपर्टी है अनेक छोटी और बड़ी प्लेटों से मिलकर बनी हुई है। अगर हम पूरे पूरे जो है ग्लोब की अगर बात करें तो ग्लोब ऐसा नहीं कि केवल एक ही प्लेट से या एक ही स्ट्रक्चर से बना हुआ, ठीक है, इसमें छोटी बड़ी करके जो बहुत सारी प्लेटें हैं, ठीक है। तो भूपर्पटी अनेक छोटी बड़ी प्लेटों में विभक्त है और ये प्लेटें जो हैं 100 किलोमीटर की मोटाई वाले स्थल मंडल, ठीक है, स्थल मंडल को लिथोस्फीयर बोलते हैं, ठीक है, उससे निर्मित होती हैं एवं एस्थेनोस्फीयर पर तैरती रहती हैं। अगर हम इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो अर्थ के इंटरनल स्ट्रक्चर में कुछ इस तरीके का आपको स्ट्रक्चर दिखाई पड़ेगा। क्या, सबसे ऊपर जो है लिथोस्फीयर या क्रस्ट का नाम लीजिए। ये जो लिथोस्फीयर का जो पोर्शन है वो एस्थेनोस्फीयर पे फ्लोट करता है, मतलब कि लिथोस्फीयर के नीचे एस्थेनोस्फीयर मिलेगा। फिर उसके बाद जो दूसरा पोर्शन स्टार्ट होता है वो मेंटल होता है, ठीक है, मेंटल वाला पोर्शन होता है। और जो तीसरा जो पोर्शन है वो है कोर, और कोर जो है इनर कोर और आउटर कोर में विभक्त होता है। मेंटल भी जो है वो आउटर मेंटल और इनर मेंटल में जो है वो विभक्त है। इसी तरह से क्रस्ट का भी डिवीजन है, अपर क्रस्ट और लोअर क्रस्ट, ठीक है। तो ये जो है इंटरनल स्ट्रक्चर जब हम अर्थ पढ़ेंगे तब उसमें जानेंगे। हाल फिलहाल में आप ये जानिए कि जो लिथोस्फीयर है, लिथोस्फीयर जो है वो लिथोस्फीयर के जस्ट नीचे, जस्ट नीचे जो है एक एस्थेनोस्फीयर है। क्या है? एस्थेनोस्फीयर। और ये जो एस्थेनोस्फीयर वाला जो पोर्शन है, ठीक, वो जो है वो सेमी लिक्विड स्टेट में है और इसी के ऊपर जो लिथोस्फीयर पोर्शन है वो फ्लोट होता है। इस चीज को ध्यान में रखिए। क्या जो लिथोस्फीयर है, ठीक, जो लिथोस्फीयर है इस एस्थेनोस्फीयर के ऊपर फ्लोट करता है, तैरता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि बर्फ जो है पानी के ऊपर तैरती है। तो इस यही जो बेसिक जो कॉन्सेप्ट है उसको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे जो बात कही जा रही है कि प्लेटें जो हैं वो 100 किलोमीटर मोटाई वाले स्थल मंडल लिथोस्फीयर से निर्मित होती हैं और यह दुर्बल मंडल मतलब कि एस्थेनोस्फीयर पर तैरती रहती हैं, ठीक है, जो कि पूर्णतः सीमा का बना है और अपेक्षाकृत अधिक घनत्व का होता है, ठीक है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि जो अर्थ क्रस्ट होती है वह सीमा और सियाल से बनी होती है। ऊपर वाले जो है सियाल का बना होता है, मतलब कि सिलिका एल्यूमिनियम, और नीचे वाला जो है सीमा का बना होता है, सिलिकॉन और मैग्नीशियम। तो जो सिलिकॉन और मैग्नीशियम है, ठीक है, ये जो है इसकी डेंसिटी क्या होगी, वो ज्यादा होती है, ठीक, सियाल के अपेक्षा। तो ये वाला जो पोर्शन है वो सीमा का बना होता है जो कि अधिक डेंसिटी वाला था और इसी पे जो है वो लिथोस्फीयर की जो प्लेटें हैं वो तैरती रहती हैं। इसका मतलब कि अगर हम इस लिथोस्फीयर की बात करें तो छोटी बड़ी अगर वो प्लेटों की अगर वो बात कर रहे हैं, ठीक, तो प्लेटें क्या इस तरीके से जो वो डिवाइड होंगी, तो कुछ ये प्लेट इधर इधर इस तरीके से। तो ये जो प्लेटें हैं कुछ बहुत बड़ी बड़ी प्लेटें हैं और कुछ जो है छोटी प्लेटें हैं, और इनका फ्लोट होना है किस पे, एस्थेनोस्फीयर पे। अब आगे हम लोग ये जानें कि ये जो एस्थेनोस्फीयर है ये जो सेमी लिक्विड स्टेट में है आखिर वो किस कारण से है, ठीक है। तो देखिए प्लेटी संचलन का मुख्य कारण ध्यान दीजिए, प्लेटी संचलन का जो मुख्य कारण है एस्थेनोस्फीयर में रेडियो सक्रिय पदार्थों की उपस्थिति के कारण तापीय संवहन तरंगों की चक्रीय प्रक्रिया का होना है, जिसके संबंध में होम्स ने व्याख्या दी है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा हम लोग आराम से समझते हैं एक डायग्राम के साथ, ठीक है। डायग्राम क्या है? डायग्राम हमारा कुछ इस तरीके से है। अब इसके नीचे जो है आप एस्थेनोस्फीयर को समझिए, और एस्थेनोस्फीयर जो है वो क्या है, सेमी लिक्विड स्टेज में है। मतलब कि इस एस्थेनोस्फीयर के, मतलब इस लिथोस्फीयर के नीचे, लिथोस्फीयर के नीचे जो एस्थेनोस्फीयर है वो सेमी लिक्विड स्टेज में है, और यह सेमी लिक्विड स्टेज में होने का कारण है हाईली रेडियो एक्टिविटी का होना, जिसकी वजह से इस वाले पोर्शन में हाई टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर जो है क्रिएट होता है, ठीक है। और हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर की वजह से, हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर की वजह से यहाँ जो रॉक है वो मोल्टेन स्टेज में पाई जाती है, पिघलित हुई अवस्था में पाई जाती है। अब रॉक जो है अगर पिघली हुई अवस्था में, ठीक है, तो सॉलिड से अगर सेमी लिक्विड में पहुंच रही है, लिक्विड स्टेज में पहुंच रही है या गैसियस स्टेज में आ रही है, ठीक है, तो उसमें क्या एक्सपेंशन होगा, ठीक है, फैलाव होगा। तो इसके एक्सपेंशन की यहाँ पे जो है उसमें फैलाव भी होता है, ठीक है, फैलाव भी होता है। और होता क्या है कि इसमें एक कन्वेक्शनल करंट चलती है। कैसी करंट चलती है? कन्वेक्शनल करंट चलती है, ठीक है। तो इस कन्वेक्शनल करंट को हम इस तरीके से समझेंगे, ठीक है। एक कन्वेक्शनल करंट जो है इस तरीके से चलती है और इस तरीके से, ठीक है। तो मतलब कि जो नीचे की जो पिघली हुई चट्टान है वह इस तरीके से ये ऊपर उठती है और फिर इस तरीके से आ जाती है, ठीक है। तो यहां से ये नीचे उठते हुए जो है इधर जाना, ठीक, और फिर ये आके फिर इस तरीके से ये चक्रीय ये जो साइकिल है वो चलती रहती है, ठीक है, वो निरंतर चलती रहती है। अब आप ये देखिए कि अगर कोई चीज जो है, अगर लिक्विड वाली ही चीज है, अगर नीचे से आकर इस तरह से आके ऊपर टकरा के फिर इधर से हो जा रही है, तो अगर कोई चीज इस पे रखी हुई है तो वो क्या करेगी, जो इधर जो कन्वेक्शन करंट जो चल रही है, ठीक है, उधर धक्का इधर पुश करेगी और इधर वाली जो है इधर इस साइड में पुश करेगी, लेफ्ट एंड राइट। तो इधर पुश करने की वजह से ये जो प्लेट है वो इधर मूव करेगी और इधर पुश करने की वजह से ये वाली जो प्लेट है वो इस साइड में पुश करेगी, ठीक है। तो लेफ्ट एंड राइट का ये जो मूवमेंट है वो इन कन्वेक्शनल करंट की वजह से जो है साबित होता है। अब ये बताइए कि अगर कोई प्लेट है, ठीक है, अगर कोई भाग जो है इधर खिसक रहा है, ठीक, और कोई भाग जो है इधर खिसक रहा है, तो इसका मतलब कि एक्सपेंशन हो रहा है, ठीक है, फैलाव हो रहा है। तो इसी हिसाब से ये बोला जा रहा है कि इसी के ऊपर क्या है, इसी के ऊपर तो कॉन्टिनेंट है, ठीक है, कॉन्टिनेंट हो चाहे ओशनिक फ्लोर हैं, क्या है, इन्हीं के ऊपर है, ठीक, ओशनिक फ्लोर है चाहे कॉन्टिनेंट है वो इन्हीं के ऊपर है, तो ये क्या करेंगे, एक दूसरे से अलग होंगे, ठीक। अब अलग होंगे तो कहीं पे जाके जो है इधर इधर जो है कहीं पे जाके वो एक दूसरे से कहीं दूसरी जगह पे वो टकराएंगे भी, मिलेंगे भी। तो अलग होना, टकराहट होना, ये चीजें जो है इनकी, ये जो कन्वेक्शन करंट है इनकी वजह से पॉसिबल है, जो कि हम भूपर्पटी के ऊपर से हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो ये जो टकराहट है इन लैंड मास का, ये क्या है, कॉन्टिनेंट का ही आपस में टकराहट को दिखाएगा। और ये जो, जो शिफ्टिंग है इन प्लेटों का, इसमें ध्यान रखिए कॉन्टिनेंट की भी प्लेट होंगी और ओशनिक भी प्लेट होंगी। इनको जो हम विस्तार से जो है नेक्स्ट पेज में पढ़ेंगे। तो पहले तो बस हम इतना जान लें कि ये जो पूरी जो भूपर्पटी है वह छोटी बड़ी कई प्लेटों में विभक्त है, ठीक है। कुछ जो है बहुत बड़ी प्लेटें हैं और कुछ जो है छोटी प्लेटें हैं, ठीक है। तो कुल मिला के जो है ये ध्यान में रखना है, ठीक। तो नासा के अगर हम लोग बात करें, ठीक, तो नासा ने एक एस्टिमेट ये दिया हुआ है कि कि जो छोटी प्लेटों की और बड़ी प्लेटों की जो कुल जो संख्या है वो लगभग सौ है, जिसमें से जिसमें से जो छह जो है वो बड़ी प्लेटें हैं और बीस जो है वो छोटी प्लेटों की पहचान की जा चुकी की जा चुकी है। तो नासा का कहना यह है कि पूरी जो लिथोस्फीयर है कुल मिला के हम जो है सौ प्लेट में इसको विभक्त कर सकते हैं, जिसमें से छह बड़ी प्लेटों की पहचान की जा चुकी है और बीस जो है छोटी प्लेटों की पहचान की जा चुकी है, ठीक है। तो जो छह बड़ी प्लेटें हैं उनको जान लेते हैं, वो कौन कौन सी हैं। देखिए, पहले अमेरिकी प्लेट, अफ्रीकी प्लेट, ठीक, अमेरिकी प्लेट, अफ्रीकी प्लेट, यूरेशियाई plate, Indo Australian plate, Prashant plate और अंटार्कटिका प्लेट, ठीक है। तो ये जो है छह प्लेटें हैं और इनमें आप देख रहे होंगे कि ये जो नाम है वो एक तरीके से कॉन्टिनेंट को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो अमेरिकी प्लेट में दो कॉन्टिनेंट हम लोग डिस्कस करेंगे, कौन सा, नॉर्दर्न अमेरिका और सदर्न अमेरिका। अफ्रीकी प्लेट पूरा अफ्रीका कॉन्टिनेंट। यूरेशिया की अगर हम बात करें तो यूरोप और Asia continent. Indo Australian plate में ऑस्ट्रेलिया वाला जो पोर्शन है, ठीक, ऑस्ट्रेलियन जो कॉन्टिनेंट है वो प्रशांत में, यहाँ पे क्या आ गई प्रशांत प्लेट, क्या ओशनिक प्लेट की यहाँ पे बात की जा रही है, ठीक है। और बाकी की जो आपने देखा ये सब क्या है, ये यहां तक ये सब जो है कॉन्टिनेंटल प्लेट है और प्रशांत प्लेट क्या है, ओशनिक प्लेट है। अंटार्कटिका प्लेट ये भी जो है कॉन्टिनेंटल प्लेट है, ठीक, ये छठी हो गई। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट इस मैप में जो हम लोगों ने जो छह बड़ी बड़ी प्लेटों की बात की उसको मैप में एक बार देख लीजिए, ठीक है। ये हो गया इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, ये यूरेशियन प्लेट जिसमें यूरोप और एशिया कॉन्टिनेंट समाहित होंगे, ये है नॉर्दर्न अमेरिकन प्लेट, ये है southern American plate, African plate और इधर यूरेशियन प्लेट जो कि इधर भी आपको दिखाई पड़ा क्योंकि जो मैप है वो यहाँ पे फ्लैट दिखाया है लेकिन मैप तो वो तो ग्लोब पे बना हुआ है ना, ठीक। तो ये पोर्शन जो है वो उधर से जुड़ा हुआ है और ये हो गया नीचे जो है आपको एंटार्क्टिका प्लेट दिखाई पड़ेगी। अब बात करते हैं छोटी प्लेटों के बारे में, ठीक, इन प्लेटों को पहले जान लेते हैं। छोटी प्लेटें, तो कुछ छोटी जो इंपॉर्टेंट प्लेटें हैं जो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, इनके लोकेशन जो है आपसे पूछी जा सकती है, इनको ध्यान में रखिएगा। जो नास्का प्लेट है वो ईस्टर्न पैसिफिक प्लेट के साइड में है, Cocos plate, Arabian plate, Philippines Philippine plate, Scotia plate व Caribbean plate, Juan de Fuca plate, Somali plate और बर्मी प्लेट। अब इनको जो है मैप में देखेंगे, मैप में देखना बहुत जरूरी है, ठीक है। मैप के साथ जो है मेमोरी जो है शार्प होती है अगर चीज़ों को जो है आपने मैप में देखा हुआ है, ठीक है। तो जो हम लोग ने बात, बात किया, फिलीपीन प्लेट कहाँ होगी, फिलीपींस के पास, ठीक। ये देखिए जुआन डी फुका प्लेट, ये जो है वो नॉर्दर्न अमेरिका के जो है वो वेस्टर्न साइड में मिलेगा। ये है कैरिबियन प्लेट, कैरिबियन सी के पास। फिर ये है स्कोशिया प्लेट जो कि आपको एंटार्क्टिका ओशियन मिलेगा, ठीक है, सदर्न अमेरिका के जस्ट नीचे। फिर इधर हो गया अरेबियन प्लेट, जो अरेबियन पेनिनसुला है वो अरेबियन प्लेट पे है। ऑस्ट्रेलियन प्लेट इधर हो गया, इंडियन प्लेट में अपना भारत है। अब ये इसको याद रखिए, कोकोस प्लेट ये भी जो है कैरेबियन सी के साइड में है। नजाका प्लेट आपको पैसिफिक ओशन मिलेगा, तो ना, Nazca plate, Cocos plate, Juan de Fuca, ये सब जो है वो पैसिफिक ओशन में आपको मिलेंगी ये सारी प्लेटें, ठीक है। तो इनकी पोजीशन जो है वो क्लियर कर रखे। स्कोशिया प्लेट ध्यान रखिएगा, ये जो है वो सदर्न आपको अटलांटिक ओशन में मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं जो ये प्लेटें हैं इनके नेचर के बारे में बात करेंगे, ठीक है। जैसा कि हमने बात करेगा ये छोटी बड़ी प्लेटें मिला के जो है वो मोर देन हंड्रेड है, जिसमें से छः जो है प्लेटों की पहचान की जा, छः जो है बड़ी प्लेटें और फिर बीस जो है वो छोटी प्लेटों की पहचान की जा चुकी है कि उनका जो है विस्तार कहाँ से कहाँ तक है, ठीक है। तो ये जो लिथोस्फेरिक प्लेटें हैं पूर्णतः या तो महासागरीय होंगी, महाद्वीपीय होंगी या मिश्रित होंगी, मतलब कि तीनों तरीके का इनका नेचर जो है वो मिलेगा। तो प्लेटें पूरी तरीके से कॉन्टिनेंटल हो सकती हैं, ओशनिक हो सकती हैं या ओशनिक और कॉन्टिनेंटल, तीनों तरीके हो सकती हैं, ठीक है। प्रशांत प्लेट पूर्णतः महासागरीय प्लेट है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ओशनिक प्लेट है, शुद्ध रूप से ओशनिक प्लेट का एग्जांपल बताइए, तो आप क्या बताएंगे, पैसिफिक प्लेट, ठीक। तो जो पैसिफिक प्लेट है वो पूर्णतः जो है महासागरीय है, जबकि अमेरिकन प्लेट जो है वो मिश्रित प्रकार की है, ठीक है। तो जो अमेरिकन प्लेट है उसमें ओशनिक प्रॉपर्टीज प्रॉपर्टी है, ठीक है, और इसके साथ में जो है वो कॉन्टिनेंटल प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो दोनों प्रॉपर्टी पाई जाती है किसमें, दोनों के गुण पाए जाते हैं अमेरिकन प्लेट के अंदर, ठीक है। अब प्लेटों के किनारे ही भूगर्भिक क्रियाओं के दृष्टिकोण से, ठीक है, जो भी प्लेट होते हैं वो काफी जियोलॉजिकल जो है एक्टिव होती हैं। तो भूगर्भिक क्रियाएं जैसे कि अर्थक्वेक का आना, ज्वालामुखी उद्गार होना और विवर्तनिक जो घटना है, मतलब कि टेक्टोनिक जो घटनाएं हैं, इन प्लेटों की मार्जिन पे बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। तो उन्हीं की बात की जा रही है कि तो प्लेटों के किनारे भूगर्भिक क्रियाओं के दृष्टिकोण से सर्वाधिक महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि इन्हीं किनारों के सहारे भूकंपीय, ज्वालामुखी और, और विवर्तनिक घटनाएं होती रहती हैं। तो जो भी ये प्लेटें हैं, ओशनिक प्लेट हो चाहे कॉन्टिनेंटल प्लेट हो, इन्हीं के मार्जिन पे आप अधिकतर जो है भूकंप का आना देखेंगे, ज्वालामुखी उद्गार देखेंगे और टेक्टोनिक घटनाएं देखेंगे। टेक्टोनिक घटनाओं से मतलब यह है कि जो जो कॉन्टिनेंट के जो मार्जिन्स हैं, ठीक है, या ओशियन प्लेट की जो मार्जिन्स हैं वो टूटेंगी, फूटेंगी या बनेंगी, ठीक है, ये सारी बातें। अब हम बात करेंगे इनकी मार्जिन के हिसाब से, ठीक है, इनमें टकराहट किस तरीके से होता है, ठीक है, इन प्लेटों में। तो देखिए, सामान्य रूप से प्लेटों के किनारों को तीन प्रकार से जो है विभक्त कर सकते हैं। एक वो जब दो जो दो प्लेटें हैं वो एक दूसरे से आके टकराएं, एक कंडीशन ये हो सकती है, या एक दूसरे से अलग जाएं, दूसरी कंडीशन हो सकती है। और तीसरी कंडीशन क्या हो सकती है, ना तो वो एक दूसरे के पास आए और ना एक दूसरे के पास जाएं। क्या हो सकता है, एक दूसरे के साइड बाय साइड जो है वो ग्लाइड करें, ठीक है, एक दूसरे के साइड बाय साइड क्या करें, वो खिसकें। तो तीन तरीके के जो मूवमेंट हो सकता है प्लेटों का, या तो दो प्लेटें एक दूसरे की तरफ जो है वो बढ़ें, ठीक है, एक दूसरे के समीप आएं और टकराएं। दूसरा क्या हो सकता है, एक दूसरे से अलग हों, दूसरी कंडीशन हो सकती है। और तीसरी कंडीशन क्या हो सकती है, वो जो है लेटरल जो है वो एक दूसरे पर ग्लाइड करें, ठीक है, सरकें, ठीक है। तो ये तीन तरीके हम लोग याद रखेंगे। तो जो पहला प्रकार है जिसमें कंस्ट्रक्टिव जिसको मार्जिन बोलते हैं, ठीक, तो कंस्ट्रक्टिव मार्जिन में क्या होता है, जिसको रचनात्मक किनारा बोलते हैं। रचनात्मक किनारा में यहाँ पे जो प्लेटें हैं एक दूसरे से दूर जाती हैं, ठीक है, भले जो है ओशनिक ओशनिक प्लेट हो, ओशनिक कॉन्टिनेंटल हो या कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट हो, ठीक है, एक दूसरे से क्या जाएंगी, दूर जाएंगी। तो दूर जाएंगी तो इसमें विनाश नहीं होगा, टकराहट नहीं होगा, तो टकराहट नहीं होगा तो विनाश नहीं होगा। तो इस वजह से इस तरह की कैसी होंगी, ये रचनात्मक होंगी, ठीक। तो जो कंस्ट्रक्टिव मार्जिन है इसमें तापीय संवहन तरंगों की ऊपरमुखी स्तंभों के ऊपर स्थित होते हैं और इसके कारण दो प्लेटें एक दूसरे को विपरीत दिशा में गतिशील होते हैं और दोनों के मध्य एक भ्रंश दरार पड़ जाती है, जिसके सहारे एस्थेनोस्फीयर का मैग्मा ऊपर आता है और ठोस होकर नवीन भूपर्पटी का निर्माण करता है, ठीक है। तो नवीन जो है लैंडफॉर्म जो है वो बनते हैं, इसी वजह से इसको जो है कंस्ट्रक्टिव मार्जिन बोलते हैं। इसको डायग्राम में समझिए, जैसा कि मैंने बताया कि एस्थेनोस्फीयर में जो मोल्टन रॉक है, ठीक है, जब मोल्टन रॉक अर्थ क्रस्ट के नीचे होता है उसी को मैग्मा बोलते हैं। तो ये जो मैग्मा है वो पिघली हुई अवस्था में है, ठीक, पिघली हुई अवस्था में है, ठीक है। अब ये क्या है, यहाँ पे कन्वेक्शन करंट चलती है, ठीक, कन्वेक्शन करंट चलने की वजह से ये नीचे से ऊपर जाती हैं फिर नीचे आती हैं, ठीक है। तो ये ऊपर जाती क्यों, ठंडा होने के लिए, जब ठंडा होकर थोड़ी सी भारी होती है तो फिर वो नीचे आती हैं, फिर ये नीचे आती हैं और फिर इस तरीके से ये चक्र जो है वो चलता रहता है। और इसी चक्र को क्या बोलते हैं, कन्वेक्शनल करंट बोलते हैं। अब इस कन्वेक्शनल करंट की वजह से ये वाली जो धारा है वो इधर जो है पुश करती है और ये वाली जो है वो इस साइड में पुश करती है। तो आप ये देख सकते हैं इधर मूवमेंट और इधर मूवमेंट हो गया। अब क्या होता है कि यहां पे ब्रेकडाउन हो जाता है, ये वाले पोर्शन पे जो है वो ब्रेक हो जाता है और ये जो मैग्मा है वो बाहर निकलता है, ठीक है। अब ये मैग्मा जब बाहर निकलता है, ध्यान दीजिएगा, जो पिघली हुई रॉक है, ठीक है, जब वो बाहर निकलती है तो इसी मैग्मा को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी मैग्मा को हम लोग जो है वो लावा बोलने लगते हैं और ये ज्वालामुखी उद्गार कहलाता है। अब ये जो है वो धीरे धीरे जब ठंडा होता है तो ठंडा होने के बाद ठंडा होने के बाद यहाँ पे लैंडफॉर्म, एक भू आकृति बनना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, एक प्रॉपर्टी बनना जो है स्टार्ट हो जाएगा, एक भू स्तर बनना स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि चीजें जो है वो बन रही हैं और बनने की वजह से इसको जो है रचनात्मक किनारा बोला जाता है, ठीक है। तो क्या है, इस किनारे का नाम क्या रखेंगे, कंस्ट्रक्टिव मार्जिन। और ये होता क्या है, ये नीचे जो है कन्वेक्शनल करंट जो है वो चलती है, इनकी वजह से इधर जो है लेफ्ट और राइट जो है वो प्लेटों का मूवमेंट होता है। तो एक कंडीशन ये होगी। अतः इन प्लेट किनारों को रचनात्मक किनारा कहते हैं तथा इस तरह की प्लेटें अपसारी डाइवर्जिंग प्लेट कहलाती हैं, ठीक है। डाइवर्जन मतलब कि एक दूसरे से दूर जाना। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि ये वाली जो प्लेट है, यहाँ वाली और यहाँ वाली, ये एक दूसरे के पास नहीं आ रही, एक दूसरे से दूर जा रही हैं। तो या तो आप डाइवर्जिंग प्लेट बोल सकते हैं या कंस्ट्रक्टिव मार्जिन बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह की घटनाएं जो है मध्य महासागरीय कटकों के सहारे घटित होती हैं और मध्य अटलांटिक कटक इसका सर्वोत्तम उदाहरण है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जो कंस्ट्रक्टिव मार्जिन है, रचनात्मक जो मार्जिन है, उसका एग्जाम्पल दीजिए, तो सबसे अच्छा एग्जाम्पल है अटलांटिक ओशियन वाला, ठीक है। तो अटलांटिक ओशियन में जो मिड कॉन्टिनेंटल रीज हैं वो इसी प्रक्रिया के द्वारा बनती है। नेक्स्ट नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे डिस्ट्रक्टिव मार्जिन, ठीक है, जो विनाशात्मक किनारा है, ठीक है। तो जैसा मैंने बताया कि प्लेटें या तो एक दूसरे से दूर जाएंगी या एक दूसरे के पास आएंगी या इस तरह से लैटरल मूव करेंगे, ठीक है। तो दूसरा जो है, जो डिस्ट्रक्टिव, जो विनाशात्मक किनारा है, उसमें प्लेटें एक दूसरे के पास आती हैं और टकराती हैं, और टकराने की वजह से क्या होगा, डिस्ट्रक्शन होगा, ठीक है। तो इसी वजह से इसका नाम है विनाशात्मक। जो दूसरा है विनाशात्मक किनारा, ठीक है, डिस्ट्रक्टिव मार्जिन, इसमें यह है कि जो दो प्लेटें हैं वो एक दूसरे के करीब आएंगी और टकराएंगी, और जिससे विनाश होगा। इसी वजह से इस मार्जिन को बोलते हैं विनाशात्मक किनारे या डिस्ट्रक्टिव मार्जिन। तो इसमें होता क्या है, ये तापीय संवहन तरंगों के अधोमुखी स्तंभों के ऊपर अवस्थित होते हैं और इसमें दो प्लेटें अभिसरित होती हैं, मतलब कि कन्वर्जेंट होती हैं, एक दूसरे के पास आती हैं और टकराती हैं, ठीक है, आपस में टकराती हैं। और इस प्रक्रिया में अधिक घनत्व की जो प्लेट होती है, जो हायर डेंसिटी वाली प्लेट होती है, वो लोअर डेंसिटी वाली प्लेट के नीचे आ जाती है, सबडक्ट कर जाती है, ठीक है। तो इसमें होता क्या है कि जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये है लिथोस्फीयर, ये आप देख सकते हैं ये लिथोस्फीयर है, और इसके नीचे ये जो हल्का सा रेडिश कलर में आपको दिखाई पड़ा वो एस्थेनोस्फीयर, जिसकी चर्चा हम लोग जो है वो कर चुके हैं, क्योंकि एस्थेनोस्फीयर जो सेमी लिक्विड वाला पोर्शन होता है उसके ऊपर जो हार्ड पोर्शन है, सॉलिड पोर्शन है, वो लिथोस्फीयर होता है।
तो इसमें इसमें जो है दो डिफरेंट नेचर की जो प्लेटें होती हैं वो एक दूसरे के पास आती हैं और टकराती हैं। और इसमें होता क्या है, जो हायर डेंसिटी वाली थी, जो उच्च घनत्व वाली होती है, जिसको अगर इसको जो है हायर डेंसिटी वाला मानते हैं, ठीक है, और ये जो है लो डेंसिटी वाला मानते हैं, तो हायर डेंसिटी वाली प्लेट जो है वो लोअर डेंसिटी वाली प्लेट के नीचे आ जाती है, ठीक है। तो इसमें देख रहे हैं हायर डेंसिटी वाली जो है वो इसके नीचे आ जा रही है और यहाँ पे एक सबडक्शन जोन क्रिएट होता है, ठीक है। तो डिस्ट्रक्टिव मार्जिन में इस तरह की घटना हमको देखने को मिलती है। इस क्षेत्र को बेनी ऑफ मेखले या बेनी ऑफ जोन भी बोलते हैं। तो ये वाला जो जोन है उसको बेनी ऑफ जोन बोला जाता है, जहां पे आके एक दूसरे से वो टकराती है, ठीक है। और चूंकि यह प्लेट का जो किनारा है तो यहाँ पर विनाश होता है, इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं, डिस्ट्रक्टिव मार्जिन। अतः इसे विनाशात्मक किनारा कहते हैं। यहाँ पे बहुत टूट फूट मचती है और विनाश होता है। अब ये प्लेटें किस तरीके से, किस तरीके कन्वर्जेंट हैं कि डाइवर्जेंट हैं? देखिए ये जो है वो कन्वर्जेंट है। अभी सारी प्लेटें एक दूसरे में कन्वर्ज हो रही है, एक दूसरे के पास आकर टकरा रही हैं। इसके पहले वाला जो हम लोगों ने एग्जांपल देखा जिसमें कंस्ट्रक्टिव मार्जिन थी, उसमें प्लेटें एक दूसरे से दूर जा रही थी और यहाँ पे एक दूसरे से पास आकर टकरा रही हैं और बेनी ऑफ जोन बना रही है। तो बेनी ऑफ जोन जो है वो कंस्ट्रक्टिव नहीं, कंस्ट्रक्टिव जो है मार्जिन है या जो, जो कन्वर्जिंग मार्जिन है वहां पे बनती है, ठीक, या डिस्ट्रक्टिव मार्जिन पे बनती है। जो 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 कन्वर्जिंग प्लेट हैं, मतलब एक दूसरे के पास आके जो टकरा रही हैं, वहां पे आपको मिलेगा बेनी ऑफ जोन, ठीक है। और ये कैसी मार्जिन होगी, ये होगा विनाशात्मक किनारा, क्योंकि यहाँ पे ये जो चट्टान है आप देख रहे हैं कि ये टूट फूट या यहाँ पे विनाश होता है। एक्चुअल में होता क्या है कि ये जो लिथोस्फीयर वाली जो प्लेटें जब ये अंदर जाती है, नीचे जाती है, तो इनको जो है वही हाई टेम्परेचर प्रेशर जो है झेलना पड़ता है, जिसकी वजह से ये जो सॉलिड ये जो सॉलिड पोर्शन था लिथोस्फीयर का, ये नीचे जाके हाई टेम्परेचर प्रेशर में फिर ये मैग्मा में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये आप इसको आप देख सकते हैं, ये मैग्मा में कन्वर्ट हो जाता है। और ये जो जो कंस्ट्रक्ट जो डिस्ट्रक्टिव मार्जिन है, इसमें ये देखना होगा कि कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल मिल रही है, कॉन्टिनेंटल ओशनिक मिल रही है या ओशनिक ओशनिक प्लेट मिल रही है, ठीक है। अब बात ये आती है कि अगर कॉन्टिनेंटल और कॉन्टिनेंटल मतलब कि महाद्वीपीय और महाद्वीपीय प्लेट ही आके टकराएं, तब इसमें कौन नीचे जाएगा कौन ऊपर जाएगा। तो यहाँ पे ये देखना होगा कि उन दोनों कॉन्टिनेंटल प्लेट में, उन दोनों महाद्वीपीय प्लेटों में कौन सी ज्यादा घनत्व वाली है। जो ज्यादा घनत्व वाली, जैसे मान लीजिए ये वाली प्लेट अगर ज्यादा घनत्व की है और ये कम घनत्व की है, तो ये जो ज्यादा घनत्व वाली ये आके सबडक्ट हो जाएगी, नीचे घुस जाएगी, ठीक है। तो अब जो है हम थोड़ा सा इसको और जानेंगे कि जो अपसारी प्लेट के जो किनारे हैं, कन्वर्जिंग प्लेट है, ठीक है, उनमें तीन दशाएं हो सकती हैं। क्या? जब एक अभिसारी प्लेट मतलब कि जो कन्वर्जेंट जो कन्वर्जिंग प्लेट है महाद्वीपीय हो और दूसरा जो है महासागरीय हो, ठीक है। तो महासागरीय प्लेट जो है वो महाद्वीपीय प्लेट के नीचे आ जाएगी। क्यों? क्योंकि जो कॉन्टिनेंटल प्लेट होती है वो होती है हल्की और जो ओशनिक प्लेट होती है वो होती है भारी, और भारी मतलब ज्यादा घनत्व वाली। और जैसा कि मैंने बताया कि जो ज्यादा घनत्व वाली होगी वो कम घनत्व वाली प्लेट के नीचे आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आप एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। प्लेट अधिक भारी होने के कारण, जो ओशनिक प्लेट है अधिक भारी भारी होने के कारण कॉन्टिनेंटल प्लेट के नीचे, महाद्वीपीय प्लेट के नीचे जो है क्षेपित हो जाती है, सबडक्ट हो जाती है, घुस जाती है, जिससे गर्त का निर्माण होता है और उसमें अवसादों के निरंतर जमाव व वलन के कारण, ठीक है, डिपोजिशन होता है सेडिमेंट्स का और उनके फोल्डिंग की वजह से मोड़दार पर्वतों का निर्माण होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि रॉकी और एंडीज किस तरीके के पर्वत हैं, तो रॉकी जो कि नॉर्दर्न अमेरिका के मार्जिन में मिलता है, ठीक है, वेस्टर्न मार्जिन में, और जो एंडीज पर्वत है वो सदर्न अमेरिका के वेस्टर्न मार्जिन पे ये पर्वत श्रृंखला है। तो रॉकी पर्वत हो चाहे एंडीज पर्वत हो, ये एग्जाम्पल है फोल्ड माउंटेन के, और इनका निर्माण हुआ कैसे है? डिस्ट्रक्टिव मार्जिन की वजह से। और ये डिस्ट्रक्टिव मार्जिन किन दो प्लेटों के पास में आने की वजह से हुआ है, कन्वर्ज होने की वजह से हुआ है। एक है ओशनिक प्लेट, मतलब जो एक पैसिफिक ओशनिक प्लेट है उसका कन्वर्जन, और जो अमेरिकन प्लेट है, जो कॉन्टिनेंटल प्लेट है उसके कन्वर्जन के वजह से हुआ है, ठीक है। तो ओशनिक और ओशनिक और कॉन्टिनेंटल प्लेट के कन्वर्जन जोन की वजह से रॉकी और एंडीज पर्वत बने हुए हैं, ठीक है। तो Benioff zone, Benioff zone में पिघला हुआ मैग्मा ही भूपर्पटी को तोड़ते हुए ज्वालामुखी का निर्माण करता है। उदाहरण के लिए अमेरिकी प्लेट का पश्चिमी किनारा, ठीक है, जहां पर पर्वतों का निर्माण हुआ है, ज्वालामुखी उद्गार देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो जो ज्वालामुखी उद्गार हैं वो जो हमें देखने को मिलते हैं, ठीक, वो आपको मिलेंगे अमेरिका के, ठीक है, उत्तरी अमेरिका हो चाहे दक्षिणी अमेरिका हो। खासतौर से अगर हम लोग उत्तरी अमेरिका की बात करें तो उसकी जो वेस्टर्न मार्जिन है बहुत सारे ज्वालामुखी उद्गार देखने को मिलेंगे पैसिफिक ओशियन में, ठीक है। तो अमेरिकी प्लेट के पश्चिमी किनारा जहां पे पर्वत का निर्माण हुआ है, ज्वालामुखी उद्गार देखने को मिलते हैं। और एंडीज पर्वत के आंतरिक भागों में कोटोपैक्सी व चिम्बारोज चिम्बाराजो, ठीक है। तो कोटापैक्सी और चिम्बाराजो जो है वो इक्वाडोर जो कंट्री है साउथ अमेरिका की, यहाँ पे पाए जाने वाले जो है पर्वत है जो कि स्पेशली जो है वो ज्वालामुखी उद्गार के लिए जाने जाते हैं, ठीक है। तो इसी अंतःक्रिया द्वारा समझा जा सकता है, ठीक। तो Benioff zone, Benioff zone क्या है? जहां पे दो प्लेटें आके टकराती हैं, ठीक है। और बेनी ऑफ जोन का अगर एग्जाम्पल आपसे पूछा जाए तो आप क्या बताएंगे? कोटापैक्सी और चिम्बाराजो, जो कि इक्वेडर, जो इक्वाडोर है कंट्री, वहां पे आपको ये पर्वत श्रृंखला देखने को मिलेगी, ठीक है। और ये जो है किसमें, ये एंडीज पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत में आती है, ठीक है, नॉर्थ सदर्न अमेरिका में।
अगला, जब दोनों प्लेटें महासागरी हों तो अपेक्षाकृत बड़े व भारी प्लेट का धंसाव होता है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है दोनों प्लेटें कैसी हैं, कॉन्टिनेंटल है, तो यहाँ पे जो हायर डेंसिटी वाली प्लेट होगी वो लोअर डेंसिटी वाली कॉन्टिनेंटल प्लेट के नीचे आ जाएगी, ठीक है। तो जब दोनों प्लेटें जो है महासागरी हों तो अपेक्षाकृत बड़े व भारी प्लेट का धंसाव होता है एवं महासागरी गर्तों व ज्वालामुखी द्वीपों की एक श्रृंखला सी बन जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ओशनिक प्लेट की बात की जा रही है, दोनों प्लेटें यहाँ पे क्या है, ओशनिक है, ठीक है, महासागरी है। और इस पे ये देखना होगा कि इन ओशनिक प्लेटों में कौन सी प्लेट जो है वो ज़्यादा डेंसिटी की है, ज़्यादा भारी है। जो ज़्यादा भारी होगी वो नीचे आ जाएगी और जो हल्की होगी वो ऊपर रहेगी और नीचे जाके ये सबडक्ट जोन क्रिएट करेगी। तो जब दोनों प्लेटें महासागरीय हों तो अपेक्षाकृत बड़े व भारी प्लेट का धंसाव होता है और एवं महासागरीय गर्तों व ज्वालामुखी द्वीपों की एक श्रृंखला सी बन जाती है। प्रशांत प्लेट व जापान सागर प्लेट या फिलीपींस प्लेट की अभिसरण क्रिया, मतलब कि जो कन्वर्जेंस है, के द्वारा इसे समझा जा सकता है। तो अगर आपसे दोनों महासागरीय प्लेटों का एग्जाम्पल अगर पूछा जाए कि ऐसा कन्वर्जेंस बताइए या डिस्ट्रक्टिव मार्जिन बताइए, इसके एग्जाम्पल बताइए, तो आप क्या बताएंगे? आप बताएंगे पैसिफिक व जापान या फिलीपींस प्लेट का कन्वर्जेंट होना, ठीक है। जापानीज प्लेट जो कि जो है वो छोटी प्लेटों के अंतर्गत आती है, जापानीज प्लेट पैसिफिक प्लेट का कन्वर्जेंस होना या फिलीपींस या पैसिफिक प्लेट का कन्वर्जेंस होना, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल है कैसे दोनों प्लेटें जब महासागरीय नेचर की हों, ओशनिक प्लेट की बात यहाँ पे की जा रही है। अब तीसरी कंडीशन क्या हो सकती है, जब जब जो है दोनों प्लेटें जो हैं वो कॉन्टिनेंटल हों, ठीक है, महाद्वीपीय हो, तो इसमें वही कॉन्सेप्ट है, जो भारी होगी वो नीचे जो धंसेगी, जो हल्की होगी वो ऊपर रहेगी। तो जब दोनों प्लेटें जो हैं महाद्वीपीय हों तो बेनी ऑफ जोन क्षेत्र क्षेपण इतना प्रभावी नहीं हो पाता है कि ज्वालामुखी उत्पन्न हो सके। तो इसी वजह से जो कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल अगर प्लेटें मिलती हैं तो वहां पे बेनी ऑफ जोन जो है इतना इफेक्टिव नहीं होता है। इसका मतलब कि जहां पे जहां पे सबडक्शन होता है वहां से आपको ज्वालामुखी उद्गार जैसी प्रक्रिया, ये तो भूगर्भिक जो क्रियाएं हैं वो देखने को नहीं मिलती हैं। और इसका एग्जाम्पल, सबसे बड़ा एग्जाम्पल जो है हमारा हिमालय, हिमालय क्षेत्र में जो है आपको ज्वालामुखी उद्गार जो है देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो जब दोनों प्लेटें महाद्वीपीय हों तो बेनी ऑफ जोन क्षेत्र में क्षेपण इतना प्रभावी नहीं हो पाता है कि ज्वालामुखी उत्पन्न हो सके। लेकिन ये क्षेत्र भूगर्भिक रूप से अस्थिर क्षेत्र होते हैं और यहाँ पे बड़े बड़े मोड़दार पर्वतों का निर्माण होता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि नो डाउट ज्वालामुखी जो वोल्केनिक इरप्शन है वो तो देखने को नहीं मिलता है, लेकिन चूंकि ये दोनों प्लेटें आपस में आकर टकराती हैं तो यहाँ पे ये जो मार्जिन होती है वहाँ पे काफी हलचल देखने को मिलती है। और जैसा कि हम जानते हैं कि प्लेटों का ये जो हलचल होता है वो भूकंप का कारण बनता है। तो इसी वजह जो हिमालयन बेल्ट है भारत का, वहां पे वहां पे जो भूकंपीय दशाएं जो है आपको प्रतिदिन देखने को मिलती है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जो हिमालयन बेल्ट है वहां पे भूकंप के इतने जो है झटके क्यों आते हैं, तो इसका कारण बताया जाए कि जो ओशनिक ओशनिक सॉरी जो दोनों प्लेटें हैं, यूरेशियन यूरेशियन और Indian continental, Indian subcontinental plate, इनके टकराव की वजह से दोनों की दोनों की दोनों जो है वो महाद्वीपीय प्लेट हैं, इनके टकराव की वजह से ये जो हलचल उत्पन्न होता है और भूकंप की स्थिति बनती है। और यहाँ पे यहाँ पे जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट प्लेट और यूरेशियन प्लेट का ये जो टकराव है और यहाँ पे जो बेनियॉफ जोन है वो काफ़ी इफेक्टिव नहीं होता है। हाँ, इस जोन में जो है क्षेपण की वजह से जो है फोल्डदार मतलब जी फोल्डेड माउंटेन बनते हैं और इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है हिमालय। तो हिमालय जो एग्जाम्पल है वो फोल्डेड माउंटेन का है, फोल्डेड माउंटेन का है, ठीक है। तो आगे यही बात को देखते हैं। तो यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट के टकराने से टेथिस भूसन्नति, जो टेथिस जियोसिंक्लाइन है, जैसा कि हम जानते हैं कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट और जहाँ पे यूरेशियन जो प्लेट है जहाँ पे मिली है वहाँ पे पहले, या यही कहें कि जहाँ पे आज हिमालय खड़ा है वहाँ पे एक टेथिस सागर हुआ करता था, टेथिस सागर हुआ करता था। तो वहाँ पे जियोसिंक्लाइन की वजह से वहाँ पे अवसादों के जो सेडिमेंट्स हैं उनका डिपोजिशन होना और सेडिमेंट्स के डिपोजिशन के फोल्डिंग की वजह से वहाँ पे जो है हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ, ठीक है। तो जो हिमालय पर्वत का निर्माण में जो है ये बात काफी इंपॉर्टेंट है कि यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट के टकराने से टेथिस जो जियोसिंक्लाइन है उसके अवसादों के वलन से, उनके फोल्डिंग की वजह से, ठीक है, किसका निर्माण हुआ है, तो उसका हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ है, ठीक है। अब जो तीसरा एग्जाम्पल है वो है कंजर्वेटिव मार्जिन, मतलब कि संरक्षित किनारा। तो हमने जो है वो तीन आ, तीन मार्जिन के हमने बात किया था, एक कंस्ट्रक्टिव मार्जिन, दूसरा डिस्ट्रक्टिव मार्जिन और तीसरा कंजर्विंग मार्जिन। तो कंजर्विंग मार्जिन में कौन सी तीसरी कंडीशन होगी, जब दोनों प्लेटें ना तो एक दूसरे से टकराएं और ना एक दूसरे से अलग जाएं, क्या एक दूसरे के लैटरल मूव करें, ठीक है, एक दूसरे के समानांतर मूव करें, तो ये जो मार्जिन कहलाती है कंजर्वेटिव मार्जिन कहलाती है, या हिंदी में इसको बोलेंगे संरक्षी किनारा, ठीक है। तो जब दो प्लेटें एक दूसरे के समानांतर खिसकती हैं तो उनमें कोई अंतःक्रिया नहीं हो पाती है। अब अब जैसे मान लें कि वो अपने रास्ते जा रहे हैं, हम अपने रास्ते जा रहे हैं, कोई एक दूसरे से जो है टकराहट नहीं हो रही है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, इनमें जो है कोई डिस्ट्रक्शन की कंडीशन नहीं डेवलप होगी, ठीक है। तो और कोई रिएक्शन भी नहीं होगा, ना एक्शन ना रिएक्शन, कुछ नहीं होना है। तो अतः इसे जो संरक्षित किनारा कहते हैं। और यह रूपांतर भ्रंश ट्रांसफॉर्म फॉल्ट का निर्माण होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक दूसरे के लिए पैरेलल मूवमेंट है, भले ही अपोजिट डायरेक्शन क्यों ना हो, ठीक है। तो ये जो है इधर जा रही है और ये इधर जा रही है, ठीक है। तो इसमें आपस में जो है कुछ जो है रिएक्शन जो है देखने को नहीं मिलता है। और यहाँ पे जो फॉल्ट बनता है वो ट्रांसफॉर्मेशनल फॉल्ट बनता है, ठीक है, रूपांतर फॉल्ट। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ट्रांसफॉर्म फॉल्ट या रूपांतर फॉल्ट का निर्माण कौन सी मार्जिन पे होता है, तो आप बताइएगा संरक्षित किनारा या कंजर्वेटिव मार्जिन, ठीक है। अब इसके एग्जाम्पल भी आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और खासतौर से UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो वहां पे ये जो है आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है।
तो जैसे कैलिफोर्निया के निकट निर्मित जो है शान सान एंड्रियास फॉल्ट, ठीक है, तो जो सान एंड्रियास फॉल्ट है वो सबसे बड़ा एग्जाम्पल है किसका, कंजर्वेटिव मार्जिन का या संरक्षी किनारा का। अब थोड़ा सा ये जो पॉइंट है ध्यान में रखिएगा, कहीं अगर शॉर्ट क्वेश्चंस के रूप में आ जाए, ठीक है। एक आता है कि जो एक हार्ट प्लम्स की जो हाइपोथीसिस है वो किसने दिया था, ठीक है, तो टूजो विल्सन, ठीक है, टूजो विल्सन द्वारा माइक्रोप्लेट्स व हार्ट प्लम्स की संकल्पना जोड़ने जाने के बाद प्लेट विवर्तन सिद्धांत भूगर्भिक गतिविधियों को समझने में और भी उपयोगी बन गई है। तो आगे चल के जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी थी पहले, ठीक, उसके बाद जो है प्लेट टेक्टोनिक आया। प्लेट टेक्टोनिक जो है एक इवोल्यूशनरी फेज था, इवोल्यूशनरी या ये कहता है एडवांसमेंट एक्सप्लेनेशन था कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट का। फिर इसी क्रम में जो टूजो विल्सन है उनके द्वारा जो माइक्रोप्लेट्स या हॉट प्लम्स की संकल्पना को जो इसमें जब ऐड किया गया तो इसको बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया गया, किसको, प्लेट टेक्टोनिक और कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट को। तो टूजो विल्सन द्वारा माइक्रोप्लेट्स व हॉट प्लम्स की संकल्पना जोड़ने जाने के बाद प्लेट विवर्तन का सिद्धांत भूगर्भिक गतिविधियों को समझने में और भी उपयोगी बन गया है और इससे प्लेट के आंतरिक भागों में होने वाली भूकंपी व ज्वालामुखी घटनाओं की व्याख्या संभव हो चुकी है, ठीक है। तो जो आ, इनकी जो थ्योरी है, ठीक है, इसको हम लोग जो है नेक्स्ट लेक्चर में बहुत डिटेल में पढ़ेंगे टूजो विल्सन की, जिसमें ये जो है हॉट प्लम्स हॉट प्लम्स का क्या कॉन्सेप्ट है, इससे जो है ज्वालामुखी उद्गार या जो भूकंप की जो गतिविधियां हैं वो कैसे आती हैं, क्या होता है, वो सारा जो है हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। फिलहाल ये आप इनका नाम जो है टूजो विल्सन का याद रखिएगा, ठीक। तो ज्वालामुखी कोई सक्रिय है या निष्क्रिय है, ये सारा एक्सप्लेनेशन जो है टूजो विल्सन के हॉट प्लम्स सिद्धांत से हम लोग करेंगे, ठीक है। अब जो हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो होगा रॉक्स पे, ठीक है। तो जो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे रॉक्स, चट्टाने, चट्टानों के चट्टाने जो है कितनी प्रकार की होती हैं, कौन कौन सी होती हैं, ठीक, कैसे बनती हैं और इनका आपस में जो है रूपांतरण कैसे होता है, सारा हम देखेंगे, ठीक है। कौन सी जो है चट्टान या कौन सी चट्टान का जो क्षेत्र है भारत में किन किन क्षेत्रों में पाई जाती हैं, वो सब सारे डिस्कस हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।